हाय फ्रेंड्स तो आज हम बना रहे हैं एकदम टेस्टी सी रेसिपी। तो आप सोच रहे होंगे हम इतने सारे प्याज का क्या ही करेंगे। इतने सारे प्याज या तो लोग पकौड़े के लिए काटते हैं या फिर किसी और चीज़ के लिए। तो हम तो इसकी सब्ज़ी बनाएँगे आज। तो चलिए इसकी सब्ज़ी कैसे बनाते हैं वो हम आपको बताते हैं। तो यहाँ पे हमने प्याज और आलू को छील के, धुल के, साफ़ करके रखा था। तो अब हम प्याज को कट करेंगे। तो प्याज को एकदम पतले पतले स्लाइस में हमको कट करना है। बहुत भी महीन मत करिएगा, नहीं तो उससे क्या है ना, जब प्याज बनाएँगे तो वो गल गल जाएगी ना तो फिर उसकी जो सब्ज़ी है वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी खाने में। तो इसी तरीके से सारी प्याज को हम कट कर लेंगे। तो ये pyaz ki sabji जो है ना, वो बहुत टेस्टी लगती है खाने में। तो इसको एक बार आप बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। तो ये देखिए, हमने इसी तरीके से आप भी सारी प्याज को कट कर लीजिएगा। ये देखिए, आप देख सकते हैं बहुत मोटे भी नहीं है, बहुत पतले भी नहीं है, एकदम मीडियम साइज़ में हमने इसको कट किया है। तो बहुत अगर मोटे भी रहेंगे ना तो फिर जो सब्जी है वो अच्छी नहीं लगेगी मतलब प्याज जो है वो पकेगी नहीं अच्छे से तो फिर वो उसकी सब्जी जो अच्छी नहीं लगेगी। तो इसी तरीके से प्याज को हमने कट कर लिया है, अब हम काटेंगे आलू को। तो यहाँ पे हमने इतने सारे प्याज में दो तीन आलू ली थी तो हम आलू को छोटे छोटे क्यूब में मतलब काटेंगे। तो इसी तरीके से छोटे छोटे साइज़ में हम आलूओं को कट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारे आलू और प्याज जो हैं वो कट कर, कट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो चलिए इसको अब हम बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने एक कढ़ाई ली है, उसमें हम डाल देंगे सरसों का तेल। आप चाहें तो कोई और भी तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल हमारा गर्म हो गया है, फिर हम यहाँ पे डालेंगे मेथी दाना। मेथी दाना को अच्छे से लाल होने तक भूनना है हमें। उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे आलू। तो प्याज से पहले हम आलू को डाल के अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो इससे जो आलू का टेस्ट है ना वो बहुत अच्छा आएगा सब्जी में खाने में। तो ये देखिए आलू देख सकते हैं आप, हल्का लाल हो चुकी है। तो अब हम यहाँ पे डालेंगे प्याज। ये aloo pyaj ki sabji ना खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो आप लोग कैसे बनाते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइएगा। तो आलू और प्याज को डाल के अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। तो अब हम यहाँ पे डालेंगे हरी मिर्च। तो हरी मिर्च जो डालेंगे वो हम पहले नहीं डालेंगे क्योंकि आलू और प्याज को हमें भूनना भी है। तो अगर पहले डाल देंगे ना तो मिर्च जो है वो जल जाएगी, फिर उसका जो टेस्ट है वो अच्छा नहीं लगेगा। तो इसीलिए हम मिर्च को बाद में डालेंगे। बाद में डालने से क्या है ना कि जब आलू और प्याज भूनेंगे तब तक में मिर्च भी जो है उसके साथ वो भून जाएगी, तो हमें ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी मिर्च को। तो यहाँ पर हमने हल्दी भी डाल दिया है एक चम्मच के करीब और इन सबको डाल के अच्छे से हमें मिक्स करना है।
तो ये सब्ज़ी खाने में तो बहुत टेस्टी लगती है। आप चाहें तो इसको रोटी से खाइए, पूड़ी, पराठे किसी के साथ भी खाइए, ये रेसिपी जो है ना बहुत टेस्टी लगती है। तो अगर आपके पास कोई सब्ज़ी ना हो, हाँ आपको इमरजेंसी में अगर कुछ बनाना है तो ये बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए। तो यहाँ पे हमने सब्जी को पाँच से दस मिनट के लिए ढक दिया था। उसके बाद हमने इसको फिर से चेक किया एक बार, तो अभी सब्जी कुक नहीं हुई है। तो अब हम यहाँ पे डाल देंगे नमक। नमक हमें तब शुरू में नहीं डालना है, हल्का कुक हो जाएगी जब आधा तभी हम नमक को डालेंगे। नहीं तो जब पहले डाल देंगे ना तो उससे क्या है कि जैसे नमक कभी कम ज़्यादा कुछ हो सकता है। तो सब्जी अब जो है वो अच्छे से हल्की गल चुकी है, तो इसे नमक डालने में आपको आसानी होगी। तो अब हम यहाँ पे डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर। ये ऑप्शनल है, अगर आपको डालना है तो ठीक है, नहीं डालना है तो आप स्किप कर सकते हैं। तो इसको चला के पाँच मिनट के लिए हम और ढक देंगे इसको। तो ये आलू और प्याज की रेसिपी तो मुझे तो बहुत पसंद है, ख़ासतौर से मेरे पापा को तो बहुत पसंद है ये आलू और प्याज की सब्ज़ी। तो आपके घर में किस किस को पसंद है आप भी मुझे बताइएगा कमेंट करके। तो यहाँ पे हमने दोबारा से चेक कर लिया है, तो ये देखिए सब्ज़ी जो है वो अच्छे से अब कुक हो चुकी है। आप इसको देख सकते हैं, इसका कलर देख सकते हैं। तो अब हम यहाँ पे डाल देंगे खूब सारी धनिया। धनिया डालने से क्या है ना, इसका कलर भी अच्छा लगेगा और खाने में टेस्ट भी अच्छा आएगा। तो इसको डाल के अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। तो आप भी एक बार इस सब्जी को बना के ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो चलिए इसको अब हम सर्व कर लेते हैं। आलू और प्याज की जो सब्जी है ना वो बहुत तरीके से बनती है। तो अगर आपको और रेसिपी चाहिए होगी तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, हम ज़रूर शेयर करेंगे आपके साथ। तो ये आप सब्जी देख सकते हैं, लग रही है ना एकदम टेस्टी। तो इसको आप बना के एक बार ट्राई करिएगा, मुझे कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। तो अगर ये वीडियो मेरी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो आपके यहाँ pyaz ki sabji किस तरीके से बनती है ये भी आप मुझे बताइएगा। और हाँ, ये सब्जी ना आप चाहें तो इसको टिफ़िन बॉक्स, लंच बॉक्स आप किसी में भी इसको दे सकते हैं, ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो मिलते हैं अपने नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। और कमेंट करके मुझे ज़रूर बता दीजिएगा ये रेसिपी आपको कैसी लगी।